हेलो मेरे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है mobile pathshala के यूट्यूब चैनल पे। देखो एमटीएस में हम परसेंटेज पढ़ रहे हैं, आप सभी को पता है, एक लेक्चर हमने आपको दे दिया है। कोई बच्चा वीडियो के नीचे, मैंने क्लास खत्म होने के बाद मैंने वीडियो के नीचे कमेंट देखा था, वो कह रहा था कि ये क्या स्टार्टिंग क्लास है। तो मैं उसको बताना चाहता हूँ, स्टार्टिंग क्लास नहीं है ये, ये मतलब एमटीएस का मैंने बहुत सारा लेक्चर ले रखा है। अगर आपको मैंने बार बार बताया है कि स्टार्टिंग अगर क्लास कोई होगी तो उसका अनाउंसमेंट पहले हो जाता है, ठीक है। जैसे अभी सीजीएल का बैच चल रहा है सुबह, I mean शाम में पाँच बजे से मैं क्लासें ले रहा हूँ मैथमेटिक्स की, इसके बाद साढ़े छः बजे से इंग्लिश चल रही है, तो वो हमने अनाउंसमेंट एक दिन पहले कर दिया है। आप देखो अनाउंसमेंट पहले देख लो, कैसे कैसे स्ट्रेटजी है, कैसे कैसे चीज़ों को करवाएंगे, वो चीज़ें देख लो, फिर इसके बाद क्लासें देखो। और माँ कसम कह रहा हूँ, एग्जैक्ट गजब चीज़ें हैं, बहुत अच्छी चीज़ें, मतलब कॉन्सेप्ट के साथ साथ हम एक भी चीज़ नहीं छोड़ रहे हैं इस बार। कॉन्सेप्ट के साथ साथ हमने आपको क्वेश्चन भी करवा रखे हैं। आप आओगे देखोगे, पहला लेक्चर हो चुका है, देखोगे तो मजा आएगा। शाम वाला लेक्चर अभी मेरे ख्याल से बारह तेरह घंटे हो चुके होंगे, बस इतना ही होगा, ठीक है। तो उस वाले के देखो पहले, और ये वाली चीज़ें आप करते रहो, ठीक है। जैसे अभी ये सवाल है आपके सामने, तो इस सवाल को कैसे कर पाएंगे, बहुत ध्यान से देखना, ठीक है। कह रहा है एक वस्तु का विक्रय मूल्य मेरे भाई बीस परसेंट कम करने पर बिक्री में बीस, I mean अस्सी परसेंट की वृद्धि हो जाती है। तो सिंपल सी बात है, कह रहा है एक वस्तु के विक्रय मूल्य में बीस परसेंट कमी कर दी जाती है, ठीक है। और कहता है उसका विक्रय मूल्य क्या हो जाता है भाई साहब, अस्सी परसेंट की वृद्धि हो जाती है। तो ये सवाल ऐसा सवाल है ना कि मतलब कह रहा है कि वास्तव में कितनी प्रभावित हुई, बिक्री कितनी प्रभावित हुई। तो ऐसा नहीं है, वो एक्चुअली वो आपसे ये कह रहा है ना कि अगर हम इसको हम बोलते हैं सक्सेसिव केस, क्या बोलते हैं, S U double C E, successive case. आई बात समझ में? तो मेरे दोस्त मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि जब कभी भी ऐसा हो कि एक चीज में कहीं ना कहीं कमी करी जाएगी तो दूसरी चीज में ऑटोमेटिक वृद्धि होगी। याद करो मैंने आपको एक चीज बताया था कि जब कभी भी आप चीनी के मूल्य में कमी करोगे तो आपकी खपत बढ़ जाएगी, या जब आप चीनी के मूल्य में आप वृद्धि करोगे तो आपकी खपत घट जाएगी। ये सारी चीजें मैंने आपको बता रखा है, आप सभी लोग ये बात जानते हो, है ना। तो ये वैसा ही सवाल है, कह रहा है कि अगर बिक्री मूल्य में मैंने बीस परसेंट की कमी कर दी ना, बिक्री मूल्य में मतलब अगर मैं बेचने में अपने मूल्य में बीस परसेंट घटा देता हूं, अब वो चीनी था, अब ये कोई भी चीज नहीं है, तो कहता मेरी बिक्री अस्सी परसेंट वृद्धि हो जाती है, ठीक है। कह रहा है कि वास्तव में कितनी प्रभावित हुई ये बताओ। तो ये सक्सेसिव केस आप अगर चाहो तो ऐसे भी कर सकते हो, इसका फ्रैक्शन बना सकते हो एक बटा पांच, यानी कोई चीज पांच की है उसको मैंने चार में बेचना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे आ जाओ, ये चार बटा पांच होता है, यानी कि मैं सिंपल सी बात कह रहा हूँ, अगर मेरी चीज़ पाँच की है, पहले पाँच थी, तो अब ये नौ में जाके बिक रही है, मतलब वृद्धि करके नौ बिक रही है, तो ये हो जाएगा पच्चीस के, यहाँ हो जाएगा नौ चौका छत्तीस के। तो आप बताओ कितना बढ़ गया, ग्यारह बढ़ गया, किस पे बढ़ा, पच्चीस पे, गुणा सौ करोगे तो पच्चीस चौका सौ हो जाएगा, ग्यारह चौके चवालीस परसेंट। तो याद रखना ये वृद्धि ही है और कुछ भी नहीं है, कमी नहीं है, ये वृद्धि है। देखो तरीके कई आपको जानने समझने पड़ेंगे, इसलिए मैं दूसरा तरीका बता रहा हूँ। दूसरा तरीका ये है मेरे भाई, आप इस पे रख दो। अब हम इसको रखेंगे कैसे, देखो जहां पे हमें कमी दिख रही है वहां पे हम माइनस रखेंगे, जहां पे वृद्धि दिख रही है वहां पे हम प्लस रखेंगे। तो कमी हमें बीस दिख रही है तो बीस को माइनस रखेंगे, इसको प्लस रखेंगे, और माइनस प्लस का होता है माइनस हो जाएगा सोलह सौ दस सौ। इन सभी को अगर आप सॉल्व करोगे तो चवालीस परसेंट आपके सवाल का उत्तर आएगा। आज भी आपका करेक्ट आंसर होता है, ठीक है। और ये प्लस का आएगा, माइनस का नहीं आएगा। बोलो क्लियर, क्लियर ना? अगला सवाल चलो देखो, कह रहा है एक परीक्षा, देखो सारी चीजें किस पे किस पे डिपेंड कर रही है, मैं सारी चीजें आपको बता रहा हूँ। कह रहा है एक परीक्षा गृह की सीटों की संख्या 25% वृद्धि की जाती है। कह रहा है उसकी टिकटों की कीमत में 12% की वृद्धि कर दी गई है, ठीक है, आई बस समझ में। कह रहा है कि आय में कितनी पैसा वृद्धि हो। तो मैं आपको ये समझाना चाहता हूं ना, देखो ध्यान से। अच्छा एक चीज और भी मैं कहना चाहता हूँ, किसी स्टूडेंट ने ना, मतलब पता नहीं राकेश सर को आलतू फालतू चीजें बोली हैं। सामने कोई बच्चा मेरे से कह रहा था, बट मैं समझ नहीं पाया, मैं वीडियो में देखा नहीं था, बट अभी मैंने वीडियो देखा है, ठीक है। तो नो डाउट बहुत अच्छे टीचर हैं, ठीक है। आप ऐसा बोलो कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हम भी कहीं ना कहीं उनसे बहुत सारी चीज़ें सीखे हुए हैं, और मैं ही नहीं, बहुत सारे टीचर ऐसे होंगे जो सीखे होंगे। मैं गारंटी लेता हूँ जितने भी टीचर पढ़ा रहे होंगे ना, बिना उनके अप्रोच के ये चीज़ें पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। मैं यूट्यूब चैनल पे कह रहा हूँ और यहीं से कह रहा हूँ, ठीक है। बहुत रिस्पेक्ट करते हैं उनकी, आई बात समझ में। तो हमें सुनना ही नहीं यार कि उन्होंने झूठ कहा सही कहा, हमें सुनना ही नहीं उसको। एक टीचर है, टीचर ने जो बोल दिया, हम कल भी टीचर की बातों पे हंड्रेड परसेंट भरोसा करते थे, आज भी हम टीचर की बातों पे हंड्रेड परसेंट भरोसा करते हैं। ये किसी घुसपैठिए, किसी झूठे की वजह से हम अपनी टीचर का रिस्पेक्ट करना नहीं भूलेंगे। ये आप भी कसम खाओ, ये मैंने तो बहुत पहले ही खा रखी है जब मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया था तभी, ठीक है। और टीचर पे फेथ बनाए रखना बड़ा ज़रूरी है। टीचर पे फेथ, कंटेंट पे फेथ बनाओ, जो कंटेंट दे रहा है टीचर वो भी, और साथ साथ उसकी बातों पे भी, क्योंकि टीचर कभी झूठ नहीं बोल सकता। ये सारी चीज़ें झूठ मोह माया छोड़ के तो वो टीचर बनता है, और अगर उसमें ये सारी चीज़ें होंगी तो वो टीचर खाएगा। तो जो ये फालतू अफवाह उड़ा रहा ना, वो टीचर नहीं है, वो झूठा होगा, बाकी और कोई नहीं। आई बात समझ में? चलो स्टार्ट करो भाई। ये चीज़ें हैं। आप जानते हो कि अगर प्रेक्षागृह की सीटों की संख्या में 25% की वृद्धि हो जाती है, अगर 25% की वृद्धि होती है, बताइए समझ में, कह रहा उसके टिकटों की टिकटों में 20% की वृद्धि आ जाती है।
ये सिंपल सी बात है कि जब हम सीटों की संख्या में वृद्धि कर रहे हैं, बात आई समझ में, तो कह रहा है टिकटों की कीमत में भी वृद्धि कर दी जा रही है, बात आई समझ में। तो कह रहा है आय कितनी बढ़ जाएगी। मेरे भाई यहाँ पे देखना जरा, यहाँ पे भी आप चाहो तो सक्सेसिव केस लगा दो या वही वाली चीजें लगा दो, x plus y plus x y बटा सौ बटा सौ बटा सौ, तो ये पच्चीस होता है, ये बारह होता है, और बारह पच्चीस पच्चीस दोना पचास यानी तीन सौ होगा बटा सौ, ये कट जाता है। आप ये बात समझते हो कि बारह तीन पंद्रह, पंद्रह और पच्चीस होता है चालीस के, तो यानी कि हमारे कुल इनकम में चालीस परसेंट की वृद्धि होगी। ठीक है, ये बात समझ में। अगले सवाल पे चलते हैं और जल्दी जल्दी थोड़ा सा करते हैं ना। कहता है एक गांव की जनसंख्या में पच्चीस परसेंट की वृद्धि कर दी जाए और प्राप्त संख्या पच्चीस परसेंट कमी कर दी जाए। बात है समझ में। कह रहा है पहले पच्चीस परसेंट की वृद्धि, बाद में पच्चीस परसेंट कमी। देखो ये वाला सवाल तो आप ऐसे ही कर सकते हो कि माइनस का पच्चीस गुणा पच्चीस बटा सौ, यानी मैं इसको ऐसे बोलता हूं ना कि माइनस का एक्स स्क्वायर बटा सौ। याद रखना कि कोई भी बच्चा ये नहीं बोलेगा ना कि माइनस स्क्वायर के साथ क्यों, क्योंकि ये ऑलरेडी फॉर्मूले में है, इसलिए मैं यहाँ पे माइनस I mean समझ रहे हो मेरी बात, एक कमी है एक वृद्धि है, तो उस हिसाब से भी ये माइनस होता है। तो पच्चीस चौका सौ यानी कि चार हुआ, छह सही एक बटा चार मेरे सवाल का उत्तर है। लेकिन माइनस रिप्रेजेंट कर रहा है कमी को, किसको, कमी को। ठीक है, नेक्स्ट अगला, एक व्यापारी एक गलत तराजू के माध्यम से वस्तुओं को दस परसेंट का घोटाला करता है। गलत तराजू के माध्यम से दस परसेंट का घोटाला करता है। कहता बेचते समय भी उसने क्या किया है, दस परसेंट का घोटाला कर दिया, ऐसा किया उसने। तो एक चीज तो हंड्रेड परसेंट क्लियर है कि दो बार घोटाला कर रहा है, यानी सौ अगर उसको सौ ग्राम तोलना है, अगर मैं ये मान लूं कि एक ग्राम का सीपी एक रुपए है, इसको मैं चाहूं तो ऐसे भी कर सकता हूं कि मैं अपने सवाल का आंसर सीधे सीधे घोटाला घोटाला करके अगर कर रहा तो इक्कीस परसेंट मैं सवाल का आंसर मार सकता हूं, लेकिन मैं इसको बताना चाहता हूं किसी और माध्यम से, आप जरा ध्यान से सुनिए बातों को। तो सौ ग्राम का सीपी मेरे भाई सौ रुपया होगा, सीपी कितना हो गया, सौ रुपया। अब आपसे ये कह रहा है ना कि ऐसा है कि सीपी तो सौ रुपया है, जब खरीदता उसको तो सौ में तो वो खरीद रहा था, बता रही समझ में, लेकिन मेरे भाई वो सौ की जगह वो खरीदा एक सौ दस ग्राम। एक सौ दस ग्राम कैसे खरीदा? क्योंकि मेरे दोस्त वो जब खरीद रहा था तो दस परसेंट का घोटाला कर दिया। आई बात समझ में। दूसरी बात सुनना, जब वो बेच रहा था, समझना ध्यान से, तो मेरे भाई उसने नब्बे ही ग्राम बेचा होगा, क्योंकि दस परसेंट यहां भी घोटाला करेगा, नब्बे ही ग्राम बेचा और उसके लिए उसके कितने, उसके लिए इतने सौ रुपए लिए।
बात आई समझ में? उसने 110 ग्राम के लिए भी 100 रुपया दिया, उसने 90 ग्राम के लिए इतना दिया। अब आप जानते हो कि हमें क्या करना है मेरे दोस्त, इस आर्टिकल को, नंबर ऑफ आर्टिकल को सेम कर देना है। तो यहाँ पे 9 का गुणा, यहाँ पे 11 का गुणा, तो यहाँ पे हो जाएगा मेरे भाई 900, यहाँ पे हो जाएगा दोस्त 1100, है ना, 1100 हो जाएगा ना, ठीक है। तो ये बात सिंपल सी है, 900 1100, ठीक है, ठीक है ना, 9 2 11, गड़बड़ हो रहा है, कहता 110 तोला, हम्म ठीक है, कहता इतने को भाई साहब इतने में किया, ठीक तो है, क्या दिक्कत है, नौ दो ग्यारह, दो सौ बटा नौ सौ गुणा सौ, तो ग्यारह, नौ दूना अठारह, देखो नौ दूना अठारह, अठारह और दो होता है बीस, है ना, तो नौ दूना अठारह, लगभग लगभग बाईस परसेंट क्या आ रहा है, बट यहाँ पे गलती है। मैं इसको ना चेक करके बताता हूँ, अदरवाइज मैं सवाल को बहुत सिंपल तरीके से बता देता हूँ। देखो बीस परसेंट तो मेरा एकदम करेक्ट है, इक्कीस परसेंट आपके सवाल का उत्तर है, इसमें कोई डाउट है नहीं है। कहता दस परसेंट एक बार घोटाला किया, ठीक है, मतलब प्रॉफिट कमाया, फिर दस परसेंट का प्रॉफिट कमा रहा है, फिर दस गुणा दस बटा सौ, कुल मिला के इक्कीस परसेंट आ रहा है। ये आपके सवाल का उत्तर होता है और यही आपको आंसर देना भी है। अगला नेक्स्ट कह रहा है ए का वेतन दस परसेंट बढ़ाया गया, फिर दस परसेंट घटाया गया, परिवर्तन होता है, तो मेरे दोस्तों एक परसेंट की कमी हो जाएगी। ये कैसे है भाई, माइनस दस प्लस का दस माइनस सौ बटा दस, ये तो कट गया, लेकिन माइनस का वन परसेंट आ गया और माइनस रिप्रेजेंट कर रहा है मेरे दोस्तों कमी को। किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? कमी को, कमी को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगला सवाल देखो, एक संख्या को पहले बीस परसेंट कम कर दिया गया, फिर बीस परसेंट की वृद्धि की जाती है, परिणाम स्वरूप मूल संख्या बीस कम हो जाती है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि माइनस का चार परसेंट कमी आएगी, है ना, कह रहा है ये बीस के बराबर है। तो आप एक काम करो ना, इसको सौ परसेंट बनाओ, पच्चीस से गुणा करो, यहाँ भी पच्चीस से गुणा करो, तो पच्चीस दूना पचास यानी कि पाँच सौ। तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी आएगी? पाँच सौ। और सौ परसेंट किसी भी चीज़ की मूल कीमत होती है, आप सभी लोग ये बात जानते हो। हम अगले सवाल पे चलते हैं। इसके बाद आप फटाफट सभी लोग लाइक वाइक कर दो, शेयर कर दो, ठीक है, कर दो फटाफट। कह रहा है <clears throat> किसी संख्या को बीस परसेंट बढ़ाया जाता है और फिर बीस परसेंट घटाया जाता है, अंततः क्या वही चार परसेंट कम हो जाएगा और क्या।
वही है सवाल, twenty plus twenty minus four hundred बटा सौ, ये इससे कट जाएगा, ये इससे कट जाएगा, तो माइनस का चार परसेंट मेरे सवाल का उत्तर है। और माइनस वाला रिप्रेजेंट करेगा क्या? कमी, ठीक है, कमी रिप्रेजेंट करेगा। नेक्स्ट है, कह रहा है कि किसी व्यक्ति के वेतन को 25 परसेंट कम कर दिया गया, तदनु तदनुपरांत फिर 25 परसेंट बढ़ा भी दिया गया। तो ये भी सवाल वही है, माइनस का प्लस का माइनस का। आप ये बात समझते हैं, ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा। 25 छक्का होता है, 25 25 दो सौ पच्चीस होता है, पॉइंट लगा दो, लेकिन यहाँ माइनस आएगा और माइनस क्या रिप्रेजेंट करता है मेरे भाई? कमी, ठीक है क्या? तो ये एक ही तरह के सवाल हैं, इसको करना तो बड़ा जरूरी है। आगे कह रहा है आपसे, देखो जरा, आगे कह रहा है कि एक वस्तु का दाम पी परसेंट बढ़ाया गया, बाद में घटा भी दी गया, कहता तो उसका मूल दाम क्या होगा? मूल दाम पूछ रहा है आपसे। तो भाई साहब अगर मैंने किसी को पी परसेंट घटा दिया तो इसका मतलब यह है कि ये बनेगा पी बटा सौ। पहले कीमत सौ थी तो अब कीमत कितनी होगी? सौ माइनस पी। ये सवाल ने बोला है। फिर कह रहा है आपसे किसको हमने क्या कर दिया, हंड्रेड से हंड्रेड प्लस पी कर दिया, ये होगा हजार, दस हजार, और ये हो जाएगा, आप कुछ भी बोल दो, दस हजार माइनस का पी स्क्वायर, कुछ भी बोल दो, यानी ये चीज यहाँ से इतनी हो जा रही है। है बस समझ में? तो पूछ रहा था मूल दाम क्या होगा उसका, तो मूल दाम जो भी होगा वो आप जानते हो, ये तो नहीं होगा, ये वाला आपके सवाल का उत्तर होगा, नहीं ये भी तो नहीं होगा। उसका मूल दाम क्या होगा? ये गड़बड़ कर दिया ना यहाँ पे, तभी तो मैं कह रहा हूँ गड़बड़ क्यों कर दिया इसने। अगर अनुदम भुगतान, ये कुछ प्रॉब्लम है इस सवाल में, ठीक है, आई बात समझ में, तभी तो गड़बड़ हो रहा है, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट वाले पे चलते हैं। कह रहा है किसी फॉर्म पर कार्य करने वाले कर्मचारी से बीस पच्चीस परसेंट वृद्धि कर दी जाती है, तो यही है आंसर है, क्या दिक्कत है, है ना, वही है माइनस का ट्वेंटी फाइव गुना ट्वेंटी फाइव बटा सौ, पच्चीस चौका सौ यानी कि पच्चीस बटा चार, बस सवाल का उत्तर हो गया। अच्छा कमी हो रही है याद रखना। नेक्स्ट अगला कह रहे हैं यदि एक घन का प्रत्येक सिरा पचास परसेंट बढ़ा कर दिया जाता है तो सतह का क्षेत्रफल कितना परसेंट बढ़ जाएगा? तो पहली बात तो ये कि पचास परसेंट बढ़ाने का मतलब कोई भी चीज दो से तीन हो जा रही है। अगर ये साइड है तो ये साइड दो से तीन हो जा रही है। सतह का क्षेत्रफल क्या होगा? जस्ट इसका स्क्वायर होगा, ए स्क्वायर, तो चार और नौ, बताओ कितना बढ़ गया? ये पांच बढ़ गया, किस पे बढ़ा? चार पे। तो ये तो वैसे भी दिखा रहा है एक सौ पच्चीस परसेंट, है ना। अगला देखो नेक्स्ट, कह रहा है एक वर्ग की लंबाई चौड़ाई तीस परसेंट बीस परसेंट वृद्धि कर दी गई, इस प्रकार आयत का क्षेत्रफल बताओ। तो बहुत आसान है ये, सक्सेसिव केस लगा लो तो दोनों तरफ वृद्धि हुई है, तो तीस प्लस बीस प्लस छः सौ बटा सौ बटा सौ, तो ये गया छप्पन परसेंट आपके सवाल का सही से उत्तर होगा। नेक्स्ट अगला चलते हैं, कहता है किसी वृत्त की त्रिज्या में पचास परसेंट वृद्धि कर दी जाती है, उसका क्षेत्रफल कितने परसेंट वृद्धि हो जाएगी? तो मेरे भाई ये भी आसान है, कहता पहले कोई चीज दो थी तो अब हो गई तीन, यानी रेडियस पहले दो थी तो अब हो गई तीन, सिंपल सी बात है। कहता क्षेत्रफल बताओ, क्षेत्रफल भाई सब सीधे सीधे आर स्क्वायर के बराबर होता है, ये चार हो गया, ये नौ हो गया। यहाँ भी वही सवाल है कि पांच की वृद्धि हुई चार पे, तो पांच बटा चार का मतलब एक सौ पच्चीस परसेंट है ना। अगले सवाल पे चलते हैं नेक्स्ट, कह रहा है एक आयत की लंबाई बारह परसेंट चौड़ाई दस परसेंट वृद्धि हो जाती है, तो वही है कि भाई सब एक्स वाई से लगा दो बारह परसेंट प्लस दस परसेंट प्लस एक सौ बीस, यहाँ डेसिमल हो जाएगा, क्यों? क्योंकि बटा सौ मैं नहीं लिख रहा हूँ इसलिए। ये बाईस और दस तेईस, तो तेईस दशमलव टू जीरो, समझ रहे हो मेरी बात को? नेक्स्ट, जितने भी सवाल है सारे के सारे करवा दे रहा हूँ। यदि एक वृत्त की त्रिज्या पचास परसेंट कम कर दी जाती है, भाई पचास परसेंट का फ्रैक्शन बनता है, आप जानते हो, ये मैंने बताया था आपको सभी को, यानी कोई चीज दो की है तो एक कम हो जाएगा, यानी कि दो की है तो अब एक ही हो जाएगी। तो आपसे क्या बोला इसने? क्षेत्रफल, तो भाई साहब क्षेत्रफल मैंने बताया आपको आर स्क्वायर होगा, यानी ये चार होगा, ये एक ही होगा। तो चार से अगर एक क्षेत्रफल हो रहा है तो तीन की कमी हो रही है चार पे, तो ये तो पचहत्तर परसेंट होता है, तीन बटा चार। इसको रट लो सीधे सीधे कि तीन बटा चार पचहत्तर परसेंट होता है। अगला देखो, कह रहा है एक घन का प्रत्येक सिरा पचास परसेंट बढ़ा दिया जाता है, इसका मतलब ये है कि कोई चीज दो से मेरे भाई कितना हो जाता है, तीन हो जाता है। कहता पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो ये भी सवाल वही है, यह हो जाएगा चार, यह हो जाएगा नौ, तो पाँच बटा चार, पाँच बटा चार की वैल्यू सीधे सीधे यही होती है। अगला नेक्स्ट, ये आज का लास्ट सवाल है, कह रहा है घन का सिरा पचास परसेंट बढ़ा दिया जाता है, कहता है इसके पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितना परिवर्तन होगा, तो यहाँ भी वही है, ठीक है, वही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो उम्मीद है मेरी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, आपको ये सेशन समझ में आया होगा, बढ़िया सा सेशन था, मजा मजा आया होगा आपको, छोटा सा सेशन था, बहुत बड़ा नहीं था ये, लेकिन जो भी चीज़ें सीखी हमने बिल्कुल कम्पैक्ट सीखी। आज इतना ही, thank you very much, bye, take care.